कुछ इसलिए भी लोग खपा राते हैं मुझसे क्योंकि मैं अक्सर वही कहता हूं जो सच होता है बेसक आख खुद को ग्यानी समझो लेकिन दूसरों को मुर्ख समझने की मुर्खता मत करो कभी तुम पूछ लेना कभी हम भी जिक्र कर लेंगे छुपा कर दिल के दर्द को एक दूसरे की फिक्र कर लेंगे जिन्दगी में उचा उठने के लिए किसी डिगडी की जरूरत नहीं अच्छे सब्दी इंसान को बादसाह बना देते हैं अक्सर उन लोगों के दिल तूटे होते हैं जो सब का दिल लखने की कोशिस करते हैं समझान की राक देखकर मन में एक खयाल आया कि सिर्फ राक होने के लिए हर इंसान जिन्दगी में दूसरे से कितनी बार जलता है जब जेब में रुपए हो तो दुनिया आपकी आवकाद देखती है और जब जेब में रुपए ना हो तो दुनिया अपनी आवकाद दिखाती है जिन्दगी जब किसी दोडाहे पर लाती है एक अजीब सी कस्मकस में पर जाती है चुनते हैं हम किसी एक राह को और दूसरी राह जिन्दगी भर याद आती है अगर कभी अपनी दौलत देखनी हो तो बैंक बैलेंस या तिजोडी की तरफ मत देखो अपनी आख से एक आशू गिरा कर देखो कि कितने लोग इसे पोचने के लिए आते हैं एक बात हमेशा याद रखना दोस्तों ढूंडने पर वही मिलेंगे जो खो गए थे वो कभी नहीं मिलेंगे जो बदल गए हैं अच्छाई और बुराई दोनों हमारे अंदर है जिसका जितना अधिक पडियोग करेंगे वो उतना ही उभरता जाएगा किसी के कहने से यदि अच्छा या बुरा होने लगे तो या संसार या तो स्वर्ग बन जाए या फिर पूरी तरह से नर्क उन लोगों से हमेशा बच कर रहना चाहिए जो आपको अपने दिल में नहीं बलकि दिमाग में रखते हैं दूद, दही, छाच, मक्खन और घी सब एक ही वन्सके हैं फिर भी सब की कीमत अलग है क्योंकि श्रेष्टता जन्म से नहीं बलकि अपने कर्म, कला और गुनों से प्राप्त होती है चरचाए खास हो, तो किस से भी जरूर होते हैं, उंगलिया भी उनपर ही उठती है, जो मसहूर होते हैं जरूरी नहीं, किसी बड़े चीज से ही बड़ी घाव हो, कभी कभी छोटी सी बात भी गहड़े जख्म दे देती है देखी जमाने की यारी, बदले सभी बाड़ी-बाड़ी, रंग दिखाया हर एक ने, मतलब की ये दुनिया सारी अगर जिन्दगी में सफल होना है, तो पैसो को हमेशा जेब में रखना दिमाग में नहीं रोज-रोज एस्टेटस बदलने से जिन्दगी नहीं बदलती, क्योंकि जिन्दगी बदलने के लिए अपना भी एक एस्टेटस होना जरूरी है किसी के दिल को चोट पहुचा कर माफी मांगना बहुत आसान है, लेकिन खुच चोट खाकर किसी को माफ करना बहुत मुश्किल है आपका दिल बहुत कीमती है, वोशिस कड़े उसमें वही रहे जो रहने के काबिल हो तुमारी जिन्दगी में होने वाली हर चीज के जिम्मेदार तुम हो, इस बात को जितनी जल्दी मान लोगे, जिन्दगी उतनी बेहतर हो जाएगी सवरना ही है, तो किसी की नजरों में सवर्ये जनाब, काज के आईने से खुद का मिजाज पूछा नहीं करते चरीत्र एक ब्रिक्ष है, और प्रतिष्ठा यस और सम्मान उसकी छाया, लेकिन बिडम्बना यह है कि ब्रिक्ष का ध्यान बहुत कम लोग रखते हैं, पर छाया सब को चाहिए गुजर जाएगा ये दोड़ भी, जरा इत्मिनान तो रख, जब घुजी ही ना ठारी, तो फिर गम की क्या ओकात हैं लोगों के पास बहुत कुछ है, मगर मुश्किल यही है, कि उन्हें अपने भडोसे पर सक है, और अपने सक पे भडोसा सोर मचाने से सुर्खिया नहीं मिलती है दोस्त, कर्म ऐसा करो कि खामोशिया भी अकबारों में छप जाए उकद्दर की लिखावट का एक ऐसा भी काईदा हो, देर से किस्मत खुलने वालों का दुगना फाइदा हो इंसान भी कितना नादान है, मंदिर में संख और घंटा बजाता है, सोया हुआ खुद है और भगवान को जगाता है भूके को रोटी दे नहीं सकता, मंदिर में चपन भोग लगाता है, अंधेरा दिल में है, दिये मंदिर में जलाता है मदद करनी हो तो गैरो की करो क्योंकि अपने तो अक्सर उसे फर्ज का नाम दे देते हैं अच्छे ने अच्छा जाना मुझे बुड़े ने बुड़ा जाना मुझे जिसकी जैसी सोच थी उसने उतना ही पहचाना मुझे कभी कभी हम किसी के लिए उतना भी जरूरी नहीं होते जितना हम समझ लेते हैं हर नई शुरुआत थोड़ा डराती है पर याद रखो सफलता मुश्किलों के पार ही नजर आती है धन को बरबाद करने पर तो आपके वल निर्धन बनते हैं लेकिन समय को बरबाद करना जिन्दगी का एक हिस्सा बरबाद करने जैसा है मुर्ख से बहस करना गाल पर बैठे मच्छर को मारने जैसा है मच्छर मड़े या ना मड़े पर स्वयन को एक चाटा अवस्य लग जाता है वो लोग कभी किसी के नहीं होते जो दोस्त और रिष्टे को कपड़ों की तरह बदलते हैं